कोई अगर दावा करता है कि उसकी सभी सीटें फाइनल हो गई हैं तो उनको मैं सलाह दूंगा कि देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी का वो बयान सुनना चाहिए। एक हफ्ते में सब कुछ क्लियर हो जाएगा, सबको सम्मान मिलेगा, कोई गठबंधन छोड़कर बाहर नहीं जाएगा। और राजनीति में तो हर पार्टी ने दावा करती है और हमारे साथ तो हमारे सभी सांसद हैं। यशस्वी गृह मंत्री ने ओपन होकर कह दिया है कि कोई भी बाहर नहीं जाएगा। हम लोग बहुत आनंदित हैं, इंतजार कर रहे हैं कि एनडीए जब अपना लिस्ट सार्वजनिक करेगी तो उसके बाद हम लोग कुछ इस पर टीका टिप्पणी करेंगे। एनडीए गठबंधन के बहुत मजबूत सहयोगी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी है और देश के तमाम जो एनडीए घटक दल है उसमें राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी ने अपनी ईमानदारी और निष्ठा का एक अलग कीर्तिमान गठित किया है। अगर कोई अगर दावा करता है कि उसकी सभी सीटें फाइनल हो गई हैं, दावा करता है कि उसकी सभी सीटें फाइनल हो गई हैं, तो उनको मैं सलाह दूंगा कि देश के यशस्वी गृह मंत्री आदरणीय अमित शाह जी का वो बयान सुनना चाहिए। सबको सम्मान मिलेगा, कोई गठबंधन छोड़कर बाहर नहीं जाएगा। और राजनीति में तो हर पार्टी ने दावा करती है और हमारे साथ तो हमारे सभी सांसद हैं। हाजीपुर सहित सभी लोकसभा क्षेत्रों में हमारे प्रत्याशी चुनाव लड़ेंगे, इसकी घोषणा हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय पशुपति कुमार पारस जी ने कहा है। और भारतीय राजनीति में जो अभी तक चलता आया है सिटिंग गेटिंग गो का फार्मूला, उसको कोई भी नजरअंदाज अभी तक तो नहीं किया है। समय पर गठबंधन में मैच्योर होता है और एनडीए में समय पर जब लिस्ट साझा की जाएगी तो आप उसमें देखिएगा कि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के सभी प्रत्याशियों का नाम होगा। हमको देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी पर पूर्ण यकीन है, आदरणीय अमित शाह जी के वचनों पर हमको पूर्ण यकीन है, आदरणीय नड्डा जी के सानिध्य का हमको पूरा भरोसा है कि राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का संरक्षण भारतीय जनता पार्टी जरूर करेगी। जब कुछ लोग इस गठबंधन से अलग हो गए थे उस समय भी हम अपनी निष्ठा और ईमानदारी के साथ इस गठबंधन में रहे हैं। अब तो देश के यशस्वी गृह मंत्री ने ओपन होकर कह दिया है कि कोई भी बाहर नहीं जाएगा। हम लोग बहुत आनंदित हैं और इंतजार कर रहे हैं कि एनडीए जब अपना लिस्ट सार्वजनिक करेगी तो उसके बाद हम लोग कुछ इस पर टीका टिप्पणी करेंगे।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।